हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आ, पिछले क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था आ, mole concept and Avogadro hypothesis. आज हम उसके बाद फिर मैंने आपको बताया था कि मोल कंसेप्ट इन सॉल्यूशंस। तो इन सॉल्यूशंस में हमने आपको बताया था कि सॉल्यूशंस के कितने कंसंट्रेशन टर्म्स हो सकते हैं, जैसे normality, molarity, molarity, mole fractions, many more are there. तो उसी क्रम में हम mole fractions, normality, molarity, molarity से रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे। तो आज मैं जो आपको क्वेश्चंस बताने जा रहा हूँ वह बेस होगा normality, molarity और molarity पे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन है बेटा। क्वेश्चन है, a solution of oxalic acid is prepared by dissolving 0.63 gram of the acid in 500 centimetre cube of the solution. तो आपको क्या कैलकुलेट करना है? Calculate normality and molarity of the solution. तो क्वेश्चन का नेचर देखिए कि अगर कोई क्वेश्चन दिया गया है तो उसकी normality आप कैसे निकालोगे, कैसे उसकी molarity निकालते हो। तो अगर बच्चों हमको सबसे पहले normality निकालना है तो normality निकालने के लिए हम क्या करते हैं, मैं आपको दो मेथड बताऊंगा। दोनों मेथड से एक फार्मूले में डायरेक्ट पुट करके निकाल लेंगे और दूसरा जो होगा वो हम स्टेप बाय स्टेप निकालेंगे। आइए देखते हैं बेटा। सबसे पहले अगर हम normality की बात करें तो normality को अगर हम रिप्रेजेंट करें तो n is equal to होता है number of gram equivalents present in 1 litre of solution. तो यहाँ लिखेंगे, फिर से फार्मूला लिख दे रहा हूँ, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, ठीक है, number of gram equivalents upon volume in litre, volume in litre. इससे आपको अगर डायरेक्ट फार्मूले में पुट करेंगे तो normality आपको आ जाएगी। अब आइए देखते हैं बेटा, इस नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स को अगर हम सॉल्व करते हैं तो इसमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी। Number of gram equivalents is equal to होता है बेटा मास अपान इक्विवेलेंट मास। क्या होता है? मास अपान इक्विवेलेंट मास। तो यहाँ लिखेंगे मास अपान इक्विवेलेंट मास। ये किसकी वैल्यू हो गई? नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स, और divide by V, volume of the solution in litre बच्चों। तो इस तरह से मास और इक्विवेलेंट मास अगर आपको, और mass is given in the question 0.63 gram, आपको इक्विवेलेंट मास निकालना है। तो इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए कौन सा सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास निकालना बेटा? ऑक्जेलिक एसिड का। तो यहाँ से अब हमको इसकी वैल्यू पुट करने के लिए हमको इक्विवेलेंट मास कैलकुलेट करना होगा। तो लिखेंगे equivalent mass of oxalic acid Oxalic acid. Sometimes ये ऑक्जेलिक एसिड का फार्मूला उसमें दिया रहेगा और कभी-कभी नहीं दिया रहेगा। तो नहीं दिया रहेगा तो आपको जानना होगा इसका फार्मूला क्या होगा, C double O H whole twice dot two H two O. ये इसका क्या होता है बेटा, फार्मूला होता है। तो अगर हम इसके फार्मूले को जान रहे हैं, क्वेश्चन में दिया है तो सो फार सो गुड, नहीं दिया है तो आपको पता होना चाहिए। तो equivalent mass of oxalic acid, अब यहाँ से अगर आपको इक्विवेलेंट मास निकालना है तो ई is equal to क्या होता है बेटा, mass, molecular mass by N factor, मैंने पिछले क्लास में बताया था। तो ई is equal to होगा molecular mass upon N factor, ये इसका फार्मूला होगा। ये पहला Numericals है, इसलिए मैं आपको पूरा वन वन स्टेप करके बता रहा हूँ, अदरवाइज मैं ई की वैल्यू डायरेक्ट कैलकुलेट करूँगा तो it will come I hope 63। आइए देखते हैं बेटा, E is equal to molecular mass, तो मॉलिक्यूलर मास किसका, इस सब्सटेंस का। आइए अगर हम इसके सब्सटेंस यानी ऑक्जेलिक एसिड के मॉलिक्यूलर मास की बात करें तो कार्बन कितना होगा बेटा, 12 प्लस 16 इंटू 16, ऐसे लिखेंगे 16 प्लस 16 और प्लस 1, ध्यान देंगे ये सी डबल ओ एच, और ये कितना था बच्चों, 2 टाइम्स था, हमने 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, and plus 2 moles of water, तो 2 इंटू एक मोल वाटर का जो मास होता है वो कितना होता है बच्चों, 18 होता है, डिवाइड बाई, इतनी सारी चीज़ों को ध्यान देखेंगे, और divide by N factor, this is acid, इसका नाम है बेटा ऑक्जेलिक एसिड, और किसी भी एसिड का जो एन फैक्टर होता है वह उसकी बेसिसिटी कहलाती है। क्या कहलाती है, बेसिसिटी। तो यहाँ मैं आपको एग्जाम्पल दिखाना चाह रहा हूँ कि जो सी डबल ओ एच है, अगर इसका आयनाइजेशन हो रहा है, C double O H, C double O H, यही है बेटा ऑक्जेलिक एसिड, अगर इसका आयनाइजेशन होगा तो इसमें से दो एच आयन निकल जाएंगे। क्या होगा बेटा, सी डबल ओ आयन और single bond C double O N, इसी को ऑक्सीलेट आयन बोलते हैं, और प्लस एच आयन, कितने H ion, two H ion. ध्यान से देखेंगे, इसको मैं थोड़ा सा अलग कर दूंगा, ये आप कहीं नोट कर लेंगे कि ऑक्जेलिक एसिड का जब आयोनाइजेशन हुआ तो अच्छा, यहाँ इसके दो वाटर मॉलिक्यूल भी हैं, इस वाटर मॉलिक्यूल से एच आयन का आयोनाइजेशन नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा। This is known as the water of crystallization. तो ये जो ऑक्जेलिक एसिड है, ऑक्जेलिक एसिड का जब आयोनाइजेशन हुआ तो ऑक्सीलेट आयन बना और टू एच आयन बना, तो जो उससे एच आयन निकलते हैं वही उसकी बेसिसिटी कहलाती है। तो यहाँ you have to N factor You have to write 2, because कितने एच आयन निकल रहे हैं, जितने एच आयन निकलते हैं किसी भी एसिड के आयनाइजेशन से वही उसकी बेसिसिटी कहलाती है। तो अब देखो बेटा, अगर इसको हम सब जोड़ेंगे तो कितना हो गया, सोलह दूनी बत्तीस, बारह चौवालीस, एक पैंतालीस दूनी नब्बे और plus thirty six divide by two, this is equal to one twenty six by two और दैट इज इक्वल टू 63। अब आप रट जाओ या याद कर लो कि कहीं ऑक्जेलिक एसिड के अगर इक्विवेलेंट मास को कैलकुलेट करना है, पूछना है, तो आप सीधे उसको ई की वैल्यू 63 मानेंगे। तो यहाँ से ये आपको इक्विवेलेंट मास हो गया बच्चों। अब अगर इसकी वैल्यू पुट करनी है तो क्या होगा, मास आपने ये लिखना है 0.63, ठीक है, और इक्विवेलेंट मास जो आ गया वो कितना आ गया बच्चों, 63 आ गया, ठीक है ना। और डिवाइड बाई आपने क्या लिखना है, volume is equal to given 500 centimetre cube, और सेंटीमीटर क्यूब को ही हम मिलीलीटर कहते हैं। क्योंकि इसके वॉल्यूम को हमको किसमें लिखना है बच्चों, लीटर में लिखना है, तो इसलिए 500 डिवाइड बाई 1000, एम आई राइट। तो दिस इम्प्लाइज, यही लिख रहे हैं, यह इम्प्लाइज करेगा 0.63, ये सबसे नीचे वाली वैल्यू ऊपर गई तो इंटू हो गया बच्चों 1000 और डिवाइड बाई 63 इंटू 500, ठीक है बेटा। इस तरह से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। और यह कैसी वैल्यू आ जाएगी अगर आपको सॉल्व करना है बच्चों, तो ये 500 से 2 से कट गया तो बचा 0.63 इंटू टू अपान 63। तो ये जो 0.63 अपान 63 है इसकी वैल्यू क्या हो गई, 0.01। कितनी वैल्यू हो गई, 0.01 इंटू टू, और दिस इज इक्वल टू कितना हो गया बच्चों, 0.02। कितनी वैल्यू आ गई, 0.02। ध्यान देंगे कि हमने इसको कैसे कैलकुलेट किया, 0.63 को 63 से क्या किया, डिवाइड किया, तो कितना आ गया बच्चों, one upon one hundred, that is point zero one, और इसमें 2 से मल्टीप्लाई किया तो 0.02। इसकी जो यूनिट होती है वो हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, या अगर आपको यूनिट जानना ही है तो क्या लिखा बेटा, number of gram equivalents upon volume, या इसको लिख सकते हैं, ध्यान से देखेंगे 0.02, और जो एन लिखा था उसकी जगह लिखेंगे ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। ध्यान देंगे, या तो इसका यूनिट सीधे एन लिख देंगे या तो ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर हो गया। तो this is the solution for the question number 1, that is the normality. आइए, ये सब चीज़ें तो आप फार्मूले से कैलकुलेट कर सकते हो। अभी मैं आपको इसका एक अल्टरनेट मेथड बताऊंगा जो निहायत ही आसान है। अल्टरनेट मेथड कैसे करेंगे बेटा, अभी आप इसको नोट करेंगे, ठीक है ना।
अगर हम इसके अल्टरनेट मेथड की बात करें तो आप बहुत ही आसानी से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे कैलकुलेट करेंगे बेटा? Since we know that, since एक फार्मूला होता है W is equal to N E V upon 1000। पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था कि W is equal to N E V upon 1000। This implies बेटा सीधे वैल्यू पुट करिए, W की वैल्यू हो गई 0.63, N की वैल्यू हमको फाइंड करनी है, E की वैल्यू आपने निकाला है 63, ठीक है, और V की वैल्यू क्या है बच्चों 500 और डिवाइड बाई 1000, am I right? ठीक है, अब ये क्या होगा बच्चों, अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो this implies क्या हो गया, n की जो वैल्यू होगी वो अभी आ जाएगी, n की वैल्यू हो गई 0.63 into 1000 divide by 63 into 500। आ गया बेटा, यही वैल्यू आपने यहीं कहीं लिखा था, देखिए 0.63 into 1000 divide by 63 into 500, correct, यही चीज़ आ गई। तो this implies फिर वही चीज़ जैसे यहाँ कैलकुलेशन किया है, 500 से काटेंगे 2 टाइम्स, 0.63 अपॉन 63 इक्वल टू 0.01, और 0.01 में आपने 2 से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया 0.02, तो that is equal to 0.02। यह इसकी normality आ गई। This is the another method, या आप कह सकते हो अल्टरनेट मेथड। कौन सा मेथड हो गया बेटा, अल्टरनेट मेथड हो गया। इस अल्टरनेट मेथड से आप डायरेक्ट फार्मूला पुट करके लगा सकते हैं। तो this is the solution of question number 1। I hope you have written. अगर नहीं लिखा तो बेटा इसको लिखो जल्दी, फिर मैं अभी इसकी molarity बताने वाला हूँ, ठीक है। I hope you have done. Okay, let's see. अब हम इसको, ये क्वेश्चन नंबर 1 हमने क्या किया, सॉल्व किया। आइए बेटा अब क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 मतलब part of this question, second part of this question. आओ बेटा, एक बार अगर आपके कंसेप्ट समझ में आ गया तो आप किसी भी तरह के क्वेश्चंस कर सकते हो जो normality में पूछा जाता है। या अब हम दूसरा वाला करने जा रहे हैं बेटा, molarity। Molarity के लिए क्या होगा बच्चों, अभी मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा। अगर आपको normality पता चल गई तो आप molarity बड़ी आसानी से फाइंड कर सकते हैं। Molarity is equal to क्या होता है, एम। सॉल्यूशन जो होता है molarity is equal to होता है बेटा number of moles upon V, volume in litre. किसमें हो गया, इन लीटर, करेक्ट वन। और नंबर ऑफ मोल्स, अब आप क्या हो गया, क्लास 11th में हो, क्लास 12th में हो, तो इस तरह से आपको नंबर ऑफ मोल्स डायरेक्ट निकालना होगा। क्या निकालना होगा, मास अपान Molecular mass upon V in litre, ये फार्मूला होता है। तो mass of the substance is given in the question बेटा 0.63, it is given. और मॉलिक्यूलर मास ऑक्जेलिक एसिड का अभी अभी आपने निकाला है 126, एम आई राइट? अभी आपने इसका मॉलिक्यूलर मास निकाला है 1626 और डिवाइड बाई ये किसके बराबर होगा बच्चा, ये डिवाइड बाई 500 मिलीलीटर, और इस मिलीलीटर को आपने क्या किया, कन्वर्ट किया किसमें, लीटर में, तो यह वैल्यू आ गई। अब दिस इम्प्लाइज, इसको हम सॉल्व करेंगे तो 0.63 इंटू ये 1000 ऊपर गया तो इंटू 1000 डिवाइड बाई 126 इंटू क्या हो गया बच्चा, 500, करेक्ट। अब इसको यहाँ सॉल्व करते हैं, डायरेक्टली आप सॉल्व करेंगे 0.63 अपॉन 126 इंटू this one. अगर हम यहाँ से डेसिमल हटा दें तो बन जाएगा 63 इंटू 1000 था ही, क्या करेंगे बेटा, 1000 था ही। तो हमने इसमें क्या किया, 63, हमने 0.63 को जब डेसिमल हटाया तो क्या करेंगे बेटा, 100 से मल्टीप्लाई किया, 100 से हमने मल्टीप्लाई किया। तो जब हम 100 से मल्टीप्लाई कर दिए तो हमको 100 से डिवाइड भी करना होगा। तो 126 इंटू 500 और इंटू बेटा 100, करेक्ट। ये कट गया बेटा 502 से, और ये 63 टू आर, ये 2 से 2 कट गया, सारी चीज़ें कट गई, क्या बचा 1 upon 100 that is equal to 0.01। और इसकी जो वैल्यू होगी, इसका जो रिप्रेजेंटेशन होगा, जो यूनिट होगी वो 0.01 एम होगी, या अगर आप दूसरा लिख सकते हैं आर 0.01 और इसका जो दूसरा यूनिट होगा मोल पर लीटर। तो इस तरह से आपने देखा कि molarity इस की जो होगी वो क्या होगी, 0.01 एम आ गई। तो आपने normality अभी पढ़ा और फिर molarity पढ़ा कि कैसे किसी molarity हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से normality पिछले में और molarity यहाँ। अब देखो बेटा एक और इक्वेशन, अगर आपको मैंने एक फार्मूला बताया था इफ यू रिमेंबर, अब अल्टरनेट मेथड, अगर आपको normality पता चल गई तो बिना कैलकुलेशन के molarity कैसे फाइंड करेंगे। यहाँ लिखेंगे अल्टरनेट, अल्टरनेट मेथड क्या होगा बेटा, हमने आपको फार्मूला बताया था normality upon molarity is equal to N factor, ठीक है। ये फार्मूला आपको बताया था, normality upon molarity is equal to N factor. Let's see, तो normality दी गई थी पॉइंट जीरो टू, थोड़ी देर पहले हमने लगाया है, डिवाइड बाई molarity हमको फाइंड करना है, और एन फैक्टर मैंने आपको बताया था किसके लिए निकाल रहे हैं, इस ऑक्जेलिक एसिड के लिए निकाल रहे हैं। ऑक्जेलिक एसिड का जो एन फैक्टर होगा, अभी थोड़ी देर पहले normality के केस में हमने निकाला, एन फैक्टर मतलब इसकी बेसिसिटी, और उसकी बेसिसिटी कितनी आई थी बेटा, टू आई थी, तो we have to put here two, correct one. तो दिस इम्प्लाइज, यहाँ से अगर आप सॉल्व करेंगे तो molarity की वैल्यू हो गई पॉइंट जीरो वन, क्या आ गई, point zero one mole पर लीटर, मोल पर लीटर। देखो ये वैल्यू और ये वैल्यू दोनों सेम आ गई। तो आप बस ध्यान रखेंगे कि अगर है ना बहुत आसान, अगर आपको normality पता चल गई तो आप molarity सीधे इस फार्मूले से निकाल सकते हैं, आपको इतना सारा कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये तब यूज़ करेंगे जब आपको normality ना पता हो या normality आपको क्वेश्चंस में ना निकालना हो। तो ये हो गया बेटा ये क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन का सॉल्यूशन। इसी तरह से हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे अलग-अलग कंसंट्रेशन टर्म्स पे, ठीक है। तो I hope you have written. Thank you so much for being here.